द्वारा, कबीर, प्रेम के महत्तु के बारे में बधाना चाहते हैं। साकी सुनलीजिये, पोती पड़िपडी, जग मुवा, पंडित भया नकोई। अइखै, अशिर, पीव का, पड़ेशू, पंडित, होई। कबीर कहना चाहते हैं। पोती पड़िपडी जग मुवा, पोती ग्रंथ, बड़े बड़े ग्रंथ, बड़े बड़े पुस्तक, पट्ते पट्ते, जग मुवा, दुनिया बीद गई। कई ज्यानी लोगमने यहां जन्मिली आता, ये सर, ज्यान प्राप्त कर दिया, कैसे पोती पटपटके, कई ग्रंथ पटकर, ये ज्यानी बन गई। लेकिन पंडित बयान कोई, लेकिन कोई भी सच्चा पंडित नहीं बन सका। क्योंकि पुस्तक पटने से बड़े-बड़ी-बड़ी पुस्तक, बड़े-बड़े ग्रंथ पटकर, शांस्त्रिय ज्यान हम प्राप्त कर सकते हैं। दुनिया का ज्ञान हम प्राप्त कर सकेंगे, ज्ञानी बन सकेंगे, लेकिन सच्छा पंडित उस्तक पटने से नहीं, कभीर की राई में सच्छे पंडित बिनने के लिए क्या होना चाहिए, वही दूसरी सक्षिमें दिया है, आईकई अशिर फीव का एक अच्चर, आईकई एक अच्चर पीव प्रेम का पड़े सूपंडित होई, जो प्रेम के एक अच्चर को अच्ची तर पढ़ते हैं, एक अच्चर के बारे में जानकारी लेते हैं, जान लेते हैं, जिने प्रेम के बारे में ज्यान हैं, प्रेम क्या है, केवल वही क्या बन जाएंगे? पंडित बन जाएंगे, जो प्रेम के एक अच्चर पढ़ते हैं, सूपंडित हो, वे अच्चे पंडित बन सकेंगे, अच्चे पंडित बनने के लिए केवल पुस्तक पटना ही नहीं, साथ-साथ प्रेम की जानकारी भी हमें जरूर होना चाहिए, क्या है प्रेम, प्रेम का अर्थ क्या है, इन सब को मारून होना, केवल पुस्तक पटकर, अच्चे अच्चे अंग लेकर, एक अच्चे ज्यानी बनने से कोई पंडित बना सकेंगे, पंडित केवल वही होता है, जो प्रेम के बारे में सच्ची जानकारी है, प्रेम क्या है, यह हर एक मनिश को जानना चाहिए, यही कबिर इस साखी द्वारा हमसे कहना चाहते हैं, क्या है एक बार भी पट्वी जिये, पोथी पडिपडी जगु मुवा, दुनिया बीद गई, जगु मुवा, दुनिया बीद गई, ग्रंद पट्टे पट्टे, ग्रंद पट्कर, पोथी पडिपडी ग्रंद पट्कर, दुनिया बीद गई, पंडित भयान कोई, लेकिन को कोई भी सच्चा पंडित नहीं बन पाया कबिर की राई में सच्चे पंडित कोन है एक अशीर पीव का पड़े जो प्रेम के पीव प्रेम अशीर अच्छर जो प्रेम का एक अच्छ जानते हैं के अवल एक अच्छ जानते हैं वे ही पंडित बना सकेंगे तो कबिर इसके प्रेम के मथ्aken के बारे में बदाते हैं यदि हम कई ग्रंद और कई पुस्त्तक पढ़ते हैं तो भी साथ साथ हमें क्या होना चाहिए दूसरों से प्रेम करने का भाव हमें जरूर होना चाहिए इही कबीर यहां कहना चाहते हैं